हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Veer build house engineering में एक और नए वीडियो लेक्चर साथ। आज के वीडियो में हम बात करेंगे बीम के बारे में, क्योंकि इससे पहले जो मैंने जस्ट अपलोड किया था उस वीडियो मैंने बीम के बारे में बहुत सारी चीज़ें, टेक्निकल चीज़ें बताया था, लोड्स के बारे में, टाइप्स के बारे में और किस तरह से आप दे सकते हैं सपोर्ट के बारे में और उसके प्राइमरी सेकेंडरी बीम के बारे में। तो वो वीडियो बहुत सारे लोगों को शायद कंफ्यूज किया होगा, तो आज हम साइट पर पूरी चीज़ें प्रैक्टिकल देखेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, नीचे रेड कलर का बटन आपको दिख जाएगा। ये बीम है, ये जो प्लॉट साइज़ है थोड़ा सा मतलब ट्रेपोजाइडल शेप में कह सकते हैं, इरेगुलर शेप में कह सकते हैं, यानी कि ये रेक्टेंगल शेप में नहीं है। यहाँ पर जो बीम है, यहाँ पर आप देखेंगे टॉप में हमने यहाँ पर जो यूज़ किए हैं वो हैं 12 mm, बॉटम में भी 12 mm, एक्स्ट्रा जो है वो भी हम 12 mm की एंड साइड में भी यहाँ पर चलाएंगे एक्स्ट्रा। चलिए मैं बताता हूँ आपको 18 फीट के स्पान पे जो हम अभी दिए हैं वो क्या है। यहाँ से लेकर इस कॉलम से आप देखेंगे, इस कॉलम से लेकर दूसरे कॉलम तक 18 फीट का स्पान है। 18 फीट में ऊपर हमने यूज़ किए हैं 16 mm, नीचे यूज़ किए हैं 16 mm। अब यहाँ पर जो दो एक्स्ट्रा आएगी, दोनों आपकी एक्स्ट्रा 16 mm की रहेगी टॉप एंड बॉटम में, जो एक्स्ट्रा कटिंग में डलती है। और जो साइड रहेगी, साइड हम 12 mm की यूज़ करेंगे और 18 फीट पर है एक कॉलम से दूसरे कॉलम की दूरी। बीच में जो रहेगी यहाँ पर हिडन बीम, कंसील्ड बीम रहेगी। नेक्स्ट इसके बाद जो है वो भी ऐसे ही रहेगा। यहाँ पर संकन स्लैब आएगी आपकी, क्योंकि यहाँ पर टॉयलेट का पोर्शन आ रहा है। अभी देखिए यहाँ पर वर्क कंटिन्यू है, इसका हम बाद में भी आपको एक संकन स्लैब कैसे डालते हैं ये सारी डिटेल्स के साथ भी वीडियो लेकर आएंगे। अभी कुछ बेसिक डिटेल्स थी बीम के बारे में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर कोई क्वेश्चन है तो हमें आप कमेंट्स करके बताएं। थैंक यू, शुक्रिया।